इस लेक्चर में हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं Mughal Empire. पिछले लेक्चर में हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं battle of Chausa. Battle of Chausa जो हुआ हुआ है वो बिहार के अंदर बक्सर डिस्ट्रिक्ट में एक चौसा जगह पड़ता है जो कि गंगा और कर्मनाशा रिवर के बीच में पड़ता है। तो हम लोग जानते हैं कि बक्सर डिस्ट्रिक्ट कहाँ है, तो अच्छी तरह से एक बार देख लेंगे। और वहाँ पे ये बैटल हुआ था, तो याद रखिए कि जो चौसा है कहाँ पे, बिहार में है, बक्सर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो ये जो बैटल हुआ था कौन सा, बैटल ऑफ चौसा, वो बिहार में हुआ था। अब जो हम लोग बात कर रहे हैं दूसरे बैटल, इस लेक्चर में जो बात करेंगे Battle Of Kanauj. ये कनौज का युद्ध होता है। ये जो कनौज के युद्ध को ही हम लोग बोलते हैं विलग्राम का युद्ध, ठीक है। बैटल ऑफ विलग्राम इसी को बोलते हैं या फिर बिलग्राम का युद्ध बोलते हैं। तो दोनों बात एक ही है, याद रखिएगा। हिंदी में आपको बैटल को ही युद्ध बोलते हैं, तो इसको कनौज ऑफ कौन से, यहाँ पे Battle Of Kanauj है तो ये कनौज का युद्ध आपको याद रखना पड़ेगा। कनौज ऑफ कौन से, Battle Of Kanauj या फिर बैटल ऑफ विलग्राम, दोनों बात सेम है, इतना बात याद रखेंगे। अब याद रखने की ये भी बात है कि बैटल ऑफ चौसा पिछले लेक्चर में हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था हुमायूं और शेर खान के बीच में। शेर खान का ओरिजिनल नाम फरीद था, हम लोग जानते हैं, और उसके बाद इसका दूसरा भी नाम था शेर खान, शेर शाह सूरी भी इसका नाम था। इसके बाद हम लोग जानते हैं कि इसके बारे में ये जो जन्म इसका हुआ था सासाराम बिहार के अंदर में इसका जन्म होता है। तो कुछ बातें इसके बारे में ऑलरेडी पिछले लेक्चर में बताया है और कुछ बातें फिर से उसी को यहाँ पे मैं लिख करके लाया हूँ, तो एक बार दिखा दूंगा ताकि रिलेट कर पाए। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। मैं हूँ के कश्यप और प्यारा चैनल आपका I Q Kashyap competitive. समझिएगा इस बात को, Battle Of Kanauj, जैसे कि मैं बोला कि कनौज अभी जो पड़ता है यूपी के अंदर में पड़ता है, यूपी के अंदर कनौज पड़ता है। याद रखिएगा ये बैंक ऑफ कौन चीज़ है, गंगा है। ये क्यू जो कनौज है ये कहाँ पे पड़ता है, तो गंगा रिवर के ऊपर पड़ता है, याद रखिएगा। तो कनौज कहाँ पे है, यूपी में है। जैसे हम लोग चौसा की बात करें वो कहाँ पे, बिहार में, कौन सा डिस्ट्रिक्ट की बात की है, तो हम लोग बक्सर डिस्ट्रिक्ट की बात की है। उसी तरह कनौज यूपी के अंदर में है। अब इस बैटल को दूसरा नाम भी देते हैं, कौन चीज़ also known as battle of कौन सी, कनौज। कनौज नहीं, यहाँ पे कनौज नहीं मुझे लिखना था, कौन सी, बिलग्राम, ठीक है, बिलग्राम। तो इसको हम लोग बोलते हैं बैटल ऑफ बिलग्राम। तो इतना बात आपको याद रखना है। बैटल ऑफ जो कनौज हुआ था या फिर बैटल ऑफ बिलग्राम जो हुआ था वो याद रखना है सत्रह मई पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में हुआ था, जो कि यूपी के अंदर में हुआ था, ठीक है। एक हुआ है बिहार में, एक हुआ है कहाँ पे, यूपी में, ठीक है। इतना बात आपको समझ में आना चाहिए। बिटवीन किसका, हुमायूं और शेर, शेर खान के बीच में हुआ है, शेर खान या शेरशाह सूरी के बीच में हुआ था, ठीक है। इतना ही बात आपको याद रखना है। हम लोग जानते हैं कि बैटल ऑफ चौसा के अंदर में हुमायूं को भागना पड़ा था, ठीक है। हार गया था बैटल ऑफ कौन सी, बैटल ऑफ चौसा, हुमायूं हार गया था। वहां से भाग करके एक कहाँ पे, दिल्ली में गया, फिर से अपना तैयारी किया और फिर से, क्योंकि हार का इसको दुख था, जिसके कारण से फिर से एक साल बाद बैटल के अंदर में आया। अब समझिए हुमायूं का जो भी भाई था इसका सपोर्ट नहीं कर रहा था, जो भी भाई, इसका चार भाई था, चार भाई में कोई सपोर्ट नहीं कर रहा था, लेकिन लास्ट लास्ट में ये मनाया दो भाई को। दो भाई को किसको किसको मनाया, तो याद रखने की बात है कि ये जो था अस्करी और इसके हिंदल, ये दो भाई को मनाया, जिसके दो, दोनों भाई को मना करके इस बैटल में लेकर के आया था। बल्कि दो भाई था जो इसका थोड़ा भी साथ नहीं दिया और उसके साथ भी इसके सैनिक इसका साथ नहीं दे रहे थे, जो भी सैनिक धीरे धीरे से छोड़ जा, छोड़ के जा रहे थे, क्योंकि हुमायूं जो था वो उतना अच्छा कह सकते हैं डिक्टेटरशिप नहीं था कह सकते हैं, या फिर ये उतना अच्छा आर्मी नहीं था, ये उतना अच्छा कमांडर नहीं था। डिक्टेटर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि कोई भी चीज़ को अगर कंट्रोल करना है तो थोड़ा सा डिक्टेटरशिप होनी चाहिए ताकि देश कंट्रोल में रहे। ये ऐसा नहीं था, इसी भोग विलास में अपना जीवन व्यतीत करता था, जिसके कारण से इसका बहुत सारे सैनिक भी क्या जाते थे, छोड़ करके जा रहे थे। अब समझ गया, पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में बैटल ऑफ चौसा हुआ है, चौसा का युद्ध होता है। उसके जस्ट एक साल बाद हुमायूं खड़ा होता है किससे, शेर खान से लड़ने के लिए। बैटल ऑफ चौसा के अंदर में हुमायूं ने एक नया सा डायनेस्टी थोड़ा सा उसको कह सकते हैं, उस समय इस चीज़ को स्प्रिट नहीं हुआ था कि ये सूरी डायनेस्टी हुआ था। आपको देखेंगे कहीं भी आपको मिलेगा कि सूरी डायनेस्टी का जो स्थापना हुआ था 1540 ईस्वी में शेर खान ने किया था, लेकिन उसके पहले उसका ओरिजिन पड़ चुका था बैटल ऑफ चौसा के साथ में, ठीक है। तो याद रखें क्योंकि बैटल ऑफ चौसा के अंदर में बिहार और बंगाल दोनों जीत लिया था, हम लोग जानते हैं इस बात को, ठीक है। आप समझिएगा, तो ये जो है बैटल लड़ने के लिए कौन, हुमायूं आता है शेर खान से लड़ने, कहाँ पे, कनौज के अंदर में होता है। आप सही है, जो यहाँ शेर खान का जो आर्मी होता है ना वेल ट्रेन होता है, हुमायूं का आर्मी उतना ट्रेन नहीं होता है। जैसे इसका फादर बाबर का हुमायूं एकदम वेल ट्रेन था, उसके बाद जो भी उसके सामने आता था वो हारता था, क्योंकि चार बैटल लड़ा था बाबर और चारों बैटल बाबर ही जीता था। लेकिन बाबर के तरह ये हुमायूं नहीं था, ये बार बार बैटल को हारता गया, ठीक है। तो ये बैटल ऑफ चौसा तो हारा, battle of kanauj में भी आया, ये भी क्या हुआ, इसका भाई से साथ नहीं था, दो भाई साथ दिया बल्कि कोई साथ नहीं दिया, जिसके कारण से अब समझिएगा ये बैटल इसको हारना पड़ा। किसी तरह इसका जो भी सैनिक है, किसका, हुमायूं का, बैटल छोड़ करके भागा, कोई गंगा में कितना आदमी तो डूब गया, गंगा गंगा के अंदर कितना लोग भागा, तो बहुत सारे लोग वहाँ से भागे। तो यहाँ पे विक्ट्री जो होता है शेर खान का होता है, और शेर खान का विक्ट्री होता है, और यहीं पे एक नया सा डायनेस्टी दिल्ली के ऊपर राज करने लगते हैं, जिसका नाम है सूरी डायनेस्टी, सूरी डायनेस्टी, ठीक है। और इसका संस्थापक कौन है, तो याद रखना है इसका फाउंडर <clears throat> तो शेर खान है या फिर शेरशाह सूरी है। अब याद रखिएगा एक battle of kanauj जो कि 1500 कितना चालीस में हुआ था, इसी बैटल के बाद में यहाँ से दिल्ली से हुमायूं को भगा दिया था, और हुमायूं 1540 में भागा तो 1555 में फिर वापस लौट के आया था इंडिया में। तो याद रखिएगा हुमायूं किस बैटल के बाद इंडिया छोड़ दिया था, तो ये क्वेश्चन यही बन सकता है कि ये battle of kanauj मतलब कनौज के युद्ध के बाद में हुमायूं जो है इंडिया छोड़ दिया था। कितने साल के लिए, तो 15 साल के लिए इंडिया छोड़ दिया था, ठीक है।
आप समझिएगा इंडिया में नहीं रह सकता था, लेकिन इसके भाई ऑलरेडी यहाँ पे राज कर रहा था, क्योंकि गवर्नर हर अलग अलग जगह के इसके भाई के चारों भाई को अलग अलग जगह के गवर्नर बना दिया था। अब वहाँ पे जा नहीं सकता था क्योंकि जान रहे कि इस इस बैटल में उसका तो साथ दिया नहीं है, और इसके बहुत सारे सहयोगी मारे भी जाते हैं इस बैटल के अंदर। ये लेकिन बच के भाग जाता है। पहले लाहौर जाता है, लाहौर के बाद सिंध में चला जाता है। सिंध में शाह पर याद रखिएगा, शाह ऑफ पर्शियन के पास में कुछ दिन रहता है, court of Shah of Persian वहाँ पे रहता है, और उसके बाद फिर से यहाँ पे इंटर करता है इंडिया के अंदर में। शादी करता है कब, हम लोग जानते हैं बयालीस में अकबर का जन्म होता है, पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में, जस्ट दो साल बाद इसका जन्म होता है अकबर का। तो अकबर का जब करेंगे तो समझेंगे। तो हुमायूं क्या होता है, पंद्रह साल के लिए क्या होता है, भाग जाता है इस बैटल के बाद में, ठीक है। ऑल ब्रदर्स इसी इसी बात को लिखे हैं कि all brother did not agree the Sindh army. जो भी बैटल इसका भाई था या फिर जो भी ज़्यादातर सहयोगी था, ये क्या किया, इनकार किया, एग्रीड ही नहीं किया कौन चीज़ के लिए कि अपने आर्मी को भेजे बैटल फील्ड में, नहीं भेजा। लेकिन ये एक्सेप्ट हिंदल और अस्करी जो था इसको भेजा, ठीक है ना, अपने आर्मी को भेजा, लेकिन उतना पावरफुल आर्मी फिर भी नहीं बना कि जितना ये शेर खान का आर्मी था। अब देखिए बैटल हारता है, Humayun first went to Lahore, Lahore जाता है, लाहौर के then ये सिंध जाता है, सिंध के बाद में इंडिया को फाइनली छोड़ देता है, ठीक है। और कितने दिन के लिए छोड़ता है, तो पूरे पंद्रह साल के लिए इंडिया को छोड़ देता है। जाता कहाँ पे है, तो पर्शिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे Humayun stay at the court of the Shah of Persia, तो पर्शिया में रहता है। उसके बाद दो साल बाद फिर से ये वापस आता है। हम लोग जानते हैं कि अकबर का जन्म ये हिंदू राजा के घर में हुआ है, तो हम लोग बात करेंगे। फिलहाल यहाँ से देख लीजिए शेर खान। <clears throat> शेर खान का जन्म जो हुआ था चौदह सौ छियालीस ईस्वी में हुआ है, चौदह सौ छियासी ईस्वी में हुआ है, है ना, फोर्टीन एटी सिक्स में हुआ था। इसका डेथ जो हुआ है कब, तो बाईस मई पंद्रह सौ पैंतालीस को होता है। ये शेर खान जो है कंटिन्यू हर साल एक एक बैटल लड़ता है। तो याद रखिए जब सूरी डायनेस्टी हम लोग करेंगे, अभी मुगल कर रहे हैं, बीच में सूरी बीच में आ जाता है, मुगल को पूरा इंडिया से समाप्त हो जाता है, फिर पंद्रह साल के लिए सूरी डायनेस्टी आता है, फिर Mughal Empire फिर से आता है और उसके बाद रहता है। तो हम लोग जानते हैं कि लास्ट में बैटल ऑफ प्लासी के बाद यहाँ से Mughal Empire मोहम्मद कौन सा बहादुर शाह जफर को यहाँ से भगाया जाता है रंगून। <clears throat> आप समझिएगा तो ये शेर खान किसका फाउंडर ऑफ सूरी डायनेस्टी है। सूरी डायनेस्टी को पूरी तरह से एस्टैब्लिश कब कर देता है, तो पंद्रह सौ चालीस में। कब, पंद्रह सौ चालीस में। इसका सक्सेसर कौन बनता है, तो सक्सेसर मतलब होता है इसके आगे वाला राजा कौन बनता है। तो याद रखने की बात है कि फाउंडर तो ये है, तो राज कब का, तो पैंतालीस तक ये करता है, पैंतालीस के बाद ये बनता है सक्सेसर इस्लाम शाह। इस्लाम शाह सूरी जो है इसका बेटा है, किसका, शेर खान का बेटा इस्लाम शाह सूरी है। इस्लाम शाह सूरी तक सूरी डायनेस्टी बहुत अच्छा चलता है, उसके बाद जो भी डायनेस्टी आता है उसके बाद वो सब तितर बितर हो जाता है। उसके बाद कुछ ही साल के अंदर में फिर से हुमायूं आता है और फिर से सूरी डायनेस्टी को समाप्त करता है। तो हम लोग जानते हैं कि 1555 में सरहिंद के बाद में यहाँ से सिकंदर से लड़ता है, सिकंदर शाह सूरी जो कि इसका बेटा ही होता है, और उससे लड़ता है, और उसके बाद वहाँ से क्या होता है, सूरी डायनेस्टी समाप्त होता है और फिर से Mughal Empire यहाँ पे आता है। तो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे बैटल ऑफ सरहिंद। अब समझिएगा इसके शेर खान से इंपॉर्टेंट बात याद रख-, रखना है कि ये एक इशू किया था रुपया, जो कि सिल्वर कॉइन था, ठीक है ना। रुपया आज भी चलता है, तो रुपया यही इशू किया था फर्स्ट टाइम। इसके फादर का नाम है हसन, तो याद रखने की बात है, जो कि, अ, याद र-, आपको पता है कि शेर खान जो है ये पहले बाबर के आर्मी में काम कर चुका था, बैट-, बैटल ऑफ चंदेरी में पार्टिसिपेट कर चुका था, ठीक है ना। तो ये सीख चुका था कैसे बैटल लड़ते हैं बाबर के पीरियड में ही। और इसका ग्रैंड फादर जो था एक तरह से छोटा सा व्यापार थे, ज़्यादा इनका कुछ नहीं था, व्यापार ज़्यादा चला नहीं तो शामिल हो गए थे, इनका फादर भी उसी तरह। लेकिन, अ, याद रखेंगे ये दोनों आदमी का कुछ बड़ा हिस्ट्री रहा नहीं, लेकिन हाँ आगे चल के सैनिक में शामिल होते हैं, अच्छे पोस्ट पे आते हैं। उसके बाद शेर, शेर खान आता है और ये भी सैनिक में रहता है, उसके बाद फिर से अपना डायनेस्टी एम्पायर बना लेता है। तो इतना बात आपको याद रखना है। नेक्स्ट लेक्चर में जो हम लोग बात करेंगे, जस्ट इसके बाद एक बैटल लड़ा था, क्योंकि 15 साल के लिए तो ये चला गया हुमायूं। अब इसके बीच में 15 साल, पंद्रह सौ कैसे, 1540 से लेकर 1555 के बीच में सूरी डायनेस्टी पूरे दिल्ली पर राज कर रहा है। उसके बाद क्या हुआ, 1555 में आता है और सरहिंद का एक बैटल होता है, दो बैटल होता है एक्चुअली, ठीक है। बैटल ऑफ मच्छीवाड़ा, उसके जस्ट बाद में बैटल ऑफ सरहिंद। मच्छीवाड़ा का ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन हाँ एक द्वार खोल जाता है इंडिया आने का, किसके लिए, बा-, अ, हुमायूं के लिए। और उसके बाद सरहिंद का बैटल होता है और सूरी डायनेस्टी समाप्त होता है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे सूरी डायनेस्टी। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, जब तक एंजॉय करें, पढ़ाई करें।